गुड मॉर्निंग तु आल माई डियर फ्रैंड्स कैसे हैं आप सब आज हम लोग इंटीक्रेशन सॉल्व करने का सुपर साइट कर मेथड देखेंगे दा मोस्ट पाउरफुल प्रॉपर्टी आफ इंटीक्रेशन देखेंगे इस प्रॉपर्टी का प्रियोग करके हम लोग आ चलिए हम लोग देखते हैं अगर इस सुपर साइट कर मेथड को आप लोग कंप्टीशन एक्जाम में लगाते हैं तो आप लोगों को बहुत बचेगा जिससे आप लोग बहुत ज़्यादा नंबर स्कोर कर सकते हैं इस मेथड को आप लोग बहुत ध्यान से देखिए और पहले भी एक साइट कर में बता चुका हूं लेकिन वहां पर मैंने आया हुए क्यो relaism ne हैं बताया हूं यहां पर मैं अप लोगों को आया हुआ क्योशन भी बताओं हो और वो सुपर साइट कर मेथड की बता ने तो चलिए सबसे पहले हम लोग मेथडिवत थे थैं फिर हम पर लिमिट भी है और हमारा function है fx upon fx plus f of a plus b minus x dx इसका integration करना है fx upon fx plus f of a plus b minus x तो इसका answer होता है b minus a by 2 यह होता है हमारा the most powerful property of integration super start cut method चलिए अब यहाँ पर apply करते हैं यहाँ पर देखिए उपर fx है नीचे भी fx है उपर नीचे same होना चाहिए और यहाँ पर a plus b minus x है या f of a plus b minus x होना चाहिए तो यहाँ देखिए e की power class x यह हमारा function हो जाएगा उपर नीचे same to same if we have a power class x यहाँ पर देखिए e की power minus class x है means अगर यहाँ पर लोग एक step solve करें तो हम लोग क्या कर सकते हैं यहाँ पर solve कर रख लगे हैं यहाँ पर अगर देखिए तो ypx है उपकाल तू क्या है e की power class x है नीचे भी वही है ypx यहाँ पर हमें क्या दाना या फाफ a plus b minus x a क्या है lower limit upper limit क्या है b तो इन दोनों को जोड़ दीजी जो zero plus πye minus x यह हमें निकालना है तो क्या हो जाएगा या फाफ pi minus x तो यह हो जाएगा e की power caster pi minus x caster pi minus x क्या हो जाएगा e की power minus caster x यही तो है e की power minus caster x मतलब यह question इसी form का है इस form का है तो इसका answer क्या होगा B minus A by 2 B क्या है upper limit minus lower limit divided by 2 equal to pi by 2 देखा आप लोगोंने कितना आसानी से solve हो गया हमें सम्झाना था इसलिए इतना time लगा अगर हमें सम्झाना ना हो तो हम direct इसको देख करके और answer ये लिख देते सिर्फ दो सेकंड के अंदर हम लोग solve कर लेते तो हैनल ना जबाब सुपर ट्रेक चलिए आगे भी हम लोग देखते हैं यहां पर अगर देखें तो इसके option को अगर इससे compare करें तो function fx की value क्या है function fx की value है under root cortex under root cortex समझा रहा हूं इसलिए otherwise हमें कोई जरूवत नहीं थी तो under root cortex और उपर नीचे same to same है जैसे fx upon fx है फिर हमें निकालना क्या है यफ़ाप a plus b minus x तो a की value 0 है और इसकी by by 2 तो 0 plus pi by 2 minus x इसकी value निकालना है मतलब यफ़ाप pi by 2 minus x जहां पर x है वहाँ पर pi by 2 minus x लाना है मतलब ये cut pi by 2 minus x cut 90 minus theta क्या होता है 10 theta होता है मतलब 10x आ जाएगा और यही तो हमारा है under root 10x मतलब ये question हमारा इसी form का है तो हमारा answer भी ये आएगा क्या आएगा b minus a by 2 b कितना है pi by 2 minus 0 divided by 2 क्या आ गया pi by 4 ये iit 1999 में आया हुआ question है ये iit 1983 में आया हुआ question है ये j mains में 2013 में आया हुआ question है देखे कितनी आसानी से solve होगा इस question को हम लोग direct लिख सकते हैं लेकिन हमें समझाना है इसलिए हम थोड़ा सा एक step और solve करते हैं pi by 6 और यहाँ पर pi by 3 यहाँ पर देखे divided by under root cos x plus under root sin x अगर इसको हम लोग under root sin x बटे cos x में convert करेंगे तो ये आ जाएगा अगर इसको यहाँ से देखा जाए तो f x f x की value क्या है f x की value है under root cos x ये और जो उपर है वही नीचे है under root cos x under root cos x और ये वाला ये यहाँ पर क्या आता है यहाँ पर आता है a plus b minus x a a की value क्या है pi by 6 pi by 6 plus b की value क्या है pi by 3 upper limit minus x और इसको अगर हम लोग solve करेंगे तो ये क्या आएगा pi by 6 plus pi by 3 दोनों को add करेंगे तो क्या आ जाएगा pi by 2 minus x अब यहाँ पर आ आ गया pi by 2 minus x मतलब जहाँ पर yx है वहाँ pi by 2 minus x रख दीजिए तो कास pi by 2 minus x जब रख देंगे तो यह आ जाएगा under root sin x कास 90 minus theta क्या होता है sin theta तो यहाँ पर under root sin x मतलब यह question इसी form का आ गया तो इसका answer भी क्या होगा यही b minus a by 2 b की value क्या है pi by 3 minus a की value क्या है pi by 6 divided by 2 बस इसको solve कर लीजिए LCM क्या आ जाएगा 6 2 pi minus pi क्या हो जाएगा 2 pi में से pi निकल जाएगा pi divided by 2 क्या आ जाएगा pi by 12 यह हमारा answer आ जाएगा pi by 12 clear आप लोग इसको note कीजिए फिर हम लोग और अच्छे-च्छे question 0 to 4 log x square upon log x square plus log 36 minus 12 x plus x square dx इसका integration करना है इसको हम लोग और क्या लिख सकते हैं इसको हम लोग क्या इतना लिख सकते हैं 2 upon 4 log x square divided by log x square plus log यहाँ पर यहाँ पर हम लोग इसको 36 मतलब 6 का square यह x square minus इतना तो यह आ जाएगा 6 minus x का whole square हो जाएगा 6 minus x का whole square हम लोग लिख सकते हैं यह a square plus b square minus 2 a b का partner लगाएगे तो यह आ जाएगा अब हम लोग अगर इसका compare इस से करें तो देखें कि log x square log x square means fx की value fx की value क्या है log x square आ गई fx की value यह है नीचे हमारा क्या लाना है यहाँ पर a plus b by minus x a की value 2 है b की value 4 है minus x मतलब क्या आ जाएगा यह f of 6 minus x मतलब जहाँ पर x है वहाँ पर 6 minus x रखेंगे तो x के अस्तान पर 6 minus x का whole square मतलब यह आ गया और यही तो यहाँ लिखा हुआ है मतलब यह के उस्चन सेम इसी form का आ गया तो हमारा answer यह आएगा इस question को solve अगर किया जाए तो कम से कम 15 minute लगेगा और 15 minute question को हम लोग सिर्फ 2 second के अंदर कैसे solve कर रहे है यह इस form का आ गया हमारा answer यह हो जाएगा b minus a by 2 b की value 4 है upper limit minus a की value 2 है divided by 2 क्या आ जाएगा 2 by 2 मतलब 1 हमारा answer आगा हमारा answer क्या आया 1 अब यह वाला question यह IAT में 2011 में आया हुआ question है हमारा question है integration of lower limit under root log 2 upper limit under root log 3 x sin x square divided by sin x square plus sin log 6 minus x square dx का integration करना अब यह वाला इस form का तो नहीं है क्योंकि यहाँ उपर 1 x है और यहाँ पर 1 x sin square x है उपर नीचे से ही होता है fx और यह यह सेम नहीं है तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं इसके लिए हम लोग x square को t मान लेते हैं x square को t मानेंगे तो यह क्या हो जाएगा 2 x dx इस इसकल to dt और यहाँ से आ जाएगा x dx इस इसकल to dt upon 2 x dx x y और यह dx x यह मिल करके क्या हो जाएगा dt upon 2 तो upon 2 को तो हम बाहर कर लेंगे और यह इतने के अस्थान पर जाएगा dt clear अब उसके बाद limit भी change करेंगे चलिए यहीं पर मैं कर देता हूँ इधर solve कर देते हैं तो यहाँ पर अगर हम solve करेंगे तो यह क्या आएगा यहाँ पर लेख लेख लेखे integration आप limit change कीजिए यहाँ पर yaks के अस्थान पर इतना रखेंगे square करेंगे तो under root हट जाएगा under root हट जाएगा तो यह हो जाएगा log 2 और उपर भी रखेंगे yaks के अस्थान पर under root log 3 रखेंगे square करेंगे तो under root हट जाएगा क्या आजाएगा log 3 आजाएगा और yaks dx के अस्थान पर dt by 2 रखेंगे तो by 2 को हम बाहर निकाल लेते हैं और उपर हो जाएगा dt और क्या आएगा sine yaks square के अस्थान पर आजाएगा t sine t divided by यहाँ पर भी sine t plus sine log sine log 6 minus t yaks square के अस्थान पर t यह आजाएगा into dt यह आजाएगा अब इसका integration हमें करना है अब इसका integration करने के लिए अब इसका compare इससे कीजिए तो fx की value क्या है sine t और यहाँ पर भी sine t मतलब हमारा function t का है तो ft इच कल्टू क्या आगया sine t जो उपर है वही नीचे अब यह वाला कर लेते है यह वाला हमारा क्या आता है yafaf a plus b minus x मतलब yafaf a a की value है log 2 plus b b की value है log 3 minus x होता है तो हमारा t हो जाएगा तो अगर इसको हम solve करें तो यह क्या है जगा log a plus log b log a plus log b क्या होता log a into b मतलब यह हो जाएगा log 6 minus t log 6 minus t तो log 6 minus t आ जाएगा तो अब यहाँ पर log 6 minus t मतलब yaks के अस्तान पर जैसे यह function था t के अस्तान क्या आ गया log 6 minus t तो यहाँ पर t के अस्तान पर भी यही आ जाएगा तो यह आ जाएगा sign टी के अस्तान पर हो जाएगा लाग सिक्स माइनस टी यह आ जाएगा लाग सिक्स माइनस टी इसको रहने लिए लाग सिक्स माइनस टी अब यह वाला क्योंशन सेम इसी फर्म का आ गया। लाग 6 माइनस T, clear? अब मतलब तो इसका जब इसी फर्म का आ गया, जो यहां पर आया है, वही यहां पर है। अब हमारा अंसर जब इस फर्म का आ आ है, तो यही हमारा अंसर हो जाएगा B-A by 2, अब B की वेलू 1 by 2 तो पहले से ही है, 1 by 2 तो पहले से रहेगा, into B minus A, B की वेलू है log 3, minus log 3, minus log B minus A, मतलब log 2, A की वेलू 2 है, divided by 2, तो यह कितना हो जाएगा, to 2 जा 4, 1 by 4, log, log A minus log B का फार्मला क्या होता है, log A upon B, मतलब log 3 by 2, यह प्लस C, यही हमारा नहीं, हमारा लिमिट रखी गए, यही हमारा फाइनल आंसर आ गया, clear, देखा कितनी आसानी से solve हो गये question, अगर वैसे इस question को solve करेंगे, तो कम से कम 15 मिट लगेगा, लेकिन कितनी आसानी से solve हो गया, तो चैनल को like करना, share करना और subscribe करना बिल्कुल मत भूलिए, और इसको note कीजिए, हम लोग एक question और देखने हैं, बहुत important question देखने है, इसका integration करना है, इसका integration यह इस form का है नहीं, क्योंकि ऊपर और नीचे सेम होना चाहिए, यहाँ पर यक्स का term हा रहा है, मतलब यक्स का term हमें हटाना है, हम इसको solve करने के लिए इसमान लेते हैं कि यह आई इसका integration कितना है, आई है, अब हम लोग एक property जानते हैं, integration की, और integration की property होती है, अगर 0 से 2A है, fx dx, तो इसको हम लिख सकते हैं, 0 से 2A, limit change नहीं होती है, f of 2A minus x dx, यह हो जाता है हमारा, 0 से 2A minus x, तो हम लोग जहां यक्स होता है, वहां वहां क्या रख देते हैं, 2A minus x, मतलब upper limit minus x, मतलब 2 pi minus x, तो यहां पर हम लोग कर सकते हैं, 0 से 2 pi, यक्स के अस्थान पर 2 pi minus x, sin की power 2n, और यक्स के अस्थान पर 2 pi minus x, divided by, और sin 2 pi minus x जब करेंगे, तो यह क्या आ जाएगा, यह हमारा, वही sin x ही आ जाएगा, sin 360 minus theta क्या हो जाएगा, first quadrant में आ जाएगा, और यह sin x ही हो जाएगा, अब यहां पर भी वही हो जाएगा, sin की power 2n x, प्लस, cos की power 2n x, dx, अब यह i is equal to क्या हो जाएगा, 2 pi into इतना, minus x into इतना, अब उसके बाद वो भी i आ जाएगा, तो यहां आ जाएगा, आप लोगों के हो जाएगा, तो यह step आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, plus cos की power 2n x, minus x into इतना, और x into इतना रहेगा, तो सेम यही बन जाएगा, और वो आ जाएगा, i, यह i इधर चलाएगा, तो यह क्या आ जाएगा, 2i, यहां से 2 pi कामन ले ले लेंगे, तो यह आ जाएगा, 0 से 2 pi, और यह हो जाएगा, sin की power 2n x, divided by sin की power 2n x, plus cos की power 2n x, dx, यह आ जाएगा, अब यहां से यह 2 और यह 2 तो cancel out हो जाएगा, तो यह i is equal to क्या आ जाएगा, pi, और यह 0 से 2 pi है, 0 से 2 pi है, तो 2 pi को हम लोग क्या कर सकते हैं, यहां पर cos में convert हो गया है, अगर sin 2 pi minus x करेंगे, तो sin ही रहेगा, तो वही property यहां पर लगा दीजिए, यह 2 जो है, इस 2 को हम बाहर ले लेंगे, तब यह क्या आ जाएगा, 0 से pi, sin की power 2n x, divided by sin की power 2n x, प्लस cos की power 2n x, यह इतना आ जाएगा, sin 90 minus 6 sin, नहीं, sin वाला तो convert नहीं होता है, sin वाला अगर convert हो जाता, तो फिर हमें क्या दिक्कत थी, यह इतना हो जाएगा, clear, अब यह इतना आ जाएगा, लेकिन इससे भी convert नहीं होगा, तो इसको हमें लिखना होगा, pi को, pi को हम क्या यह लिख सकते है, 2 into pi by 2, 2 by 2, 2 का insula out हो जाएगा, तो pi by 2 आ जाएगा, फिर से यही property लगाईए, और 2 को बाहर ले लीजिए, तो i is equal to 2 pi, यह तो है यह 2 pi, और यह वाला भी 2 बाहर आ गया, यह वाला 2, तो यह integration 0 से pi by 2 हो जाएगा, sin की power 2 n x, divided by sin की power 2 n x, plus cos की power 2 n x, d x, इतना आ जाएगा, और इतना आ जाएगा तो यह हो जाएगा, i is equal to 4 pi, i is equal to, यह कितना आ जाएगा, 2 to 4 pi, और अगर इसे देखा जाए, चली, अगर इसे देखा जाए, तो यहाँ पर नीचे same to same है, मतलब यह fx की value हमारी क्या है, e if x की value है, sin की power 2 n x, यह है, और ऊपर नीचे same है, और दूसरा हमें क्या लाना होता है, a plus b minus x, मतलब 0 से pi by 2, मतलब क्या लाना है, pi by 2 minus x लाना है, मतलब x की अस्तान pi by 2 minus x, तो sin की power 2 n, और यहाँ पर pi by 2 minus x, sin 90 minus theta क्या हो जाता है sin 90 minus theta cos theta हो जाता है cos theta और power 2N जैसे है वैसे ही रहेगा यह आ जाएगा और यही चीज तो यहाँ पर है मतलब यह चीज इस form का आ गया तो हमारा answer भी यह आएगा तो हमारा i is equal to 2 आ जाएगा तो टूजा 4 pi तो हमारा पहले से है उसके बाद में इसका answer हो जाएगा b minus a by 2 b की value क्या है pi by 2 minus a, a की value है 0 divided by 2 वही यहाँ बी की value pi by 2 है और a की value 0 है अब यहाँ से अगर देखा जाए तो यह i equal to आ जाएगा 4 pi into pi by 4 4, 4 cancel out हो जाएगा तो हमारा answer आ जाएगा pi square यह हमारा की question आ जाएगा इस question को अगर हम long cut तरीके से solve करते तो बहुत time लग जाता बहुत time लगता लेकिन इससे हम लोग देखो इस तरीके solve कर लिया i की value हमारी क्या आ जाएगा pi square clear तो आप लोग इसको note कीजिए channel को like करिए अपने दोस्तों में share करिए और subscribe करिए क्योंकि आप लोगों के लिए इस तरीके से IIT में question competition में आने हुए question मैं हमेशा ले करके आता रहता हूँ अगर आप board exam भी तयारी कर रहे हैं तो integration पूरा पढ़ना चाहते हैं long cut तरीके से तो उसका link नीचे description में दिया हुआ है वहाँ से आप लोग देख करके solve कर सकते हैं note कीजिए thank you for watching